गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आप तमाम दोस्तों का आपके अपने यूट्यूब चैनल सक्सेस platform 2591 पे स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आरबीडी के सेट नंबर 13 के अंतर्गत जितने भी जीके और जीएस के प्रश्न हैं उन तमाम प्रश्नों को बारी-बारी से सॉल्व करेंगे। और अभी तक आपने साथियों जितने भी क्लास को मिस किया है तो मिस तो नहीं करना था, उसका ऑलरेडी आपको वीडियो अपलोड किया गया है, आप उसे देख सकते हैं। लेकिन आज से एग्जामिनेशन तक आप कोई भी वीडियो को मिस नहीं करेंगे। जितने भी सेट यहाँ से कराए जाएंगे आप पूरे सेट को कंप्लीट देखेंगे। चूँकि जब आप सेट देखेंगे तो आप साथियों खुद रियलाइज़ करेंगे कि यह सेट डिस्कशन कितने अच्छे तरीके से कराया गया है। इसमें आपको डीप एनालिसिस देखने को मिलेंगे और आपका डाउट 100% क्लियर होगा। तो साथियों, आप अगर इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर ले, ताकि जब भी साथियों वीडियो अपलोड हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। साथियों, इस वीडियो को ज़रूर कंप्लीट देखिएगा, सबसे बेहतरीन एनालिसिस इसी वीडियो में होने वाला है। और इसके बाद एग्जामिनेशन तक कंपनी कंप्लीट जो है इसी तरीके से डेप्थ एनालिसिस होगा प्रत्येक सेट में। तो चलिए सीधे शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न के साथ। प्रश्न संख्या वन, किसकी सलाह पर गांधी जी ने जमीन और वहाँ के लोगों के बारे में जानने के लिए एक, एक वर्ष के लिए ब्रिटिश भारत की यात्रा पर समय बिताया था या ब्रिटिश भारत की यात्रा की थी? साथियों, इनके राजनीतिक गुरु हुआ करते थे गोपाल कृष्ण गोखले, और उन्होंने गांधी जी को यह परामर्श दिया था कि आप पूरे भारत का भ्रमण करें, वहाँ के स्थानीय लोगों से मिले, उनके विचारों से अवगत हो। और इन्हीं के कहने पर गांधी जी पूरे एक वर्ष भारत का दौरा किए थे, भारत के विभिन्न जगहों पर गए थे। साथियों, इसके अलावा अगर हम बात करें तो लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्रपाल और बाल गंगाधर तिलक, यह सब जो है गरम दल के सदस्य थे। इन्हें शॉर्ट में लाल बाल पाल के नाम से जाना जाता है, यानी कि लाला लाजपत राय, बिपिन चंद्र पाल है ना, और बाल गंगाधर तिलक। ये बाल गंगाधर तिलक है और ये बिपिन चंद्र पाल है। बाल गंगाधर को साथियों, बाल गंगाधर के द्वारा जो है वह एक प्रसिद्ध नारा दिया गया, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। यह एग्जामिनेशन में कई बार पूछा गया है। इसके अलावा लाला लाजपत राय की बात करें तो इन्हें पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है। साथियों, साइमन कमीशन का विरोध करते हुए यह अंग्रेज की लाठी से घायल हो गए थे और कुछ दिन के बाद, कुछ दिन के बाद जाके इनकी मृत्यु हो गई थी। इसके अलावा साथियों, बिपिन चंद्र पाल वह इन्हीं के गुट के गरम दल के सदस्य थे।
अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या दो, निम्नलिखित में से वह कौन सा गंभीर मानसिक रोग है जो व्यक्ति के सोचने, अनुभूति करने और व्यवहार करने के ढंग को क्या करता है, प्रभावित करता है, यानी कि साथियों इफेक्ट पहुंचाता है। तो वह हो जाएगा आपका खंडित मनस्कता। यह साथियों इसे साइजोफ्रीनिया के नाम से जानते हैं। इसे इंग्लिश में साइजोफ्रीनिया, साइजोफ्रीनिया के नाम से जाते हैं, जानते हैं साथियों। इस सेट को हम आराम से करेंगे, आप एक एक प्रश्न को साथियों देखिएगा, बेहतर होगा। क्योंकि मैं आपके सामने से आपको डील नहीं कर रहा हूँ, इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होता ही है। इसको खंडित मानसिकता के नाम से जानते हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, लखनऊ के बुनकरों की अद्वितीय पारंपरिक कढ़ाई की कला निम्नलिखित में से क्या कहलाती है? साथियों इसे जो है वह चिकनकारी कढ़ाई के नाम से जाना जाता है और यह जो है विश्व प्रसिद्ध है। चिकनकारी कढ़ाई जो है वह विश्व प्रसिद्ध है। प्रश्न संख्या चार, भारत के संविधान के निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से कौन सा बलात् श्रम के निषेध पर जोर देता है? देखिए अगर हम बात करें तो यह हो जाएगा शोषण के विरुद्ध अधिकार, और यह शोषण के विरुद्ध अधिकार जो है साथियों कुल मिला के आर्टिकल तेईस और चौबीस में दिया गया है। जबकि अगर हम बात करें आर्टिकल तेईस की, तो आर्टिकल तेईस जो है वह मानव दुर्व्यापार, मानव दुर्व्यापार इस पे दुर्व्यापार पर दुर्व्यापार पर साथियों रोक लगाता है। और यह अनुच्छेद चौबीस ही है वह साथियों जैसे मान लीजिए कि जिनका उम्र साथियों बहुत कम है, है ना, अट्ठारह वर्ष के नहीं है, चौदह वर्ष से जो कम उम्र के बच्चे हैं, चौदह वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उन्हें हेवी काम पर यानी कि भारी काम पर नहीं लगाना है। चौदह वर्ष से कम आयु के जो बच्चे हैं उन्हें भारी कामों में नहीं लगाना है, औद्योगिक इंडस्ट्री वगैरह इस सब में उन्हें काम पे नहीं लगा रहा है। यह आर्टिकल साथियों चौबीस के माध्यम से बताता है। यह तेईस और चौबीस दोनों ही साथियों शोषण के विरुद्ध अधिकार प्रदान करता है। भारतीय संविधान के भाग तीन में साथियों, भाग तीन की अगर बात करें, इस भाग तीन के अंतर्गत अनुच्छेद आर्टिकल अनुच्छेद साथियों बारह से लेकर पैंतीस तक मौलिक अधिकारों का उल्लेख किया गया है और इसी बारह से पैंतीस के बीच आपका तेईस से चौबीस आता है। यह मौलिक अधिकार के अंतर्गत है। यह आपका मानव दुर्व्यापार और चौदह वर्ष से कम आयु का जो है क्राइटेरिया, यह सब जो है साथियों शोषण के विरुद्ध जो है अधिकार प्रदान करता है। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या पाँच, श्रम और रोजगार मंत्रालय ने कौशल विकास पर पहली राष्ट्रीय नीति किस वर्ष तैयार की थी?
साथियों, श्रम और रोजगार मंत्रालय के द्वारा जो है कौशल विकास की नीति को 2009 में तैयार किया गया था और इस रोजगार मंत्रालय, श्रम और रोजगार मंत्रालय के अधीन साथियों केंद्रीय मंत्री हैं आपके केंद्रीय कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र यादव। केंद्रीय कैबिनेट मंत्री की अगर बात करें, केंद्रीय कैबिनेट मंत्री वह आपके भूपेंद्र यादव हो जाएंगे, भूपेंद्र यादव। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या छः, गुरुमुखी लिपि का आविष्कार निम्नलिखित में से किस गुरु के द्वारा किया गया था? इस गुरुमुखी लिपि का आविष्कार है यानी कि पहली बार साथियों यूज किया गया था, शुरुआत की गई थी गुरु अर्जुन देव के द्वारा। और गुरु अर्जुन देव जो थे वह सिख के पांचवें गुरु थे। गुरु अर्जुन देव जो थे साथियों वह, अम, अ, सिख गुरु के, अ, सिख जो है कुल सिखों में दस गुरु हुए थे। कुल अगर बात करें सिखों में कुल दस गुरु हुए थे और यह गुरु अर्जुन देव जो थे वह पांचवें गुरु थे, पांचवें गुरु थे। और गुरु नानक जो है वह साथियों पहले गुरु थे, गुरु नानक पहले गुरु थे। गुरु तेग बहादुर, गुरु तेग बहादुर जो थे वह नौवें गुरु थे और गुरु अंगद जो थे वह दूसरे गुरु थे। इस गुरुमुखी लिपि का आविष्कार जो है यानी कि पहली बार प्रयोग जो है वह आठ अट्ठारह अप्रैल, अट्ठारह अप्रैल पंद्रह सौ चार को किया गया था। अट्ठारह अप्रैल पंद्रह सौ चार को पहली बार गुरुमुखी लिपि का यूज हुआ था, या ऐसा कह सकते हैं इसका आविष्कार हुआ था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या सात, निम्नलिखित में से कौन सा देश शंघाई सहयोग संगठन की उन्नीसवीं शासनाध्यक्ष परिषद की बैठक की मेजबानी करेगा? तो इसकी मेजबानी जो है इस शंघाई सहयोग संगठन की उन्नीसवीं जो है शासनाध्यक्ष परिषद की मेजबानी भारत के द्वारा किया जाएगा। इसकी स्थापना पंद्रह जून, इसकी स्थापना जो है वह पंद्रह जून दो हज़ार एक में की गई। कहाँ पे? शंघाई में। इसकी स्थापना पंद्रह जून दो हज़ार एक में शंघाई में की गई थी, शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना। प्रश्न संख्या आठ, निम्नलिखित में से कौन बारह हज़ार ओडीआई रन बनाने वाला सबसे तेज क्रिकेट खिलाड़ी है? देखिए कुल मिला के इससे पहले पांच खिलाड़ी ऐसा कर चुके हैं। ऐसा करने वाले विराट कोहली छठवें खिलाड़ी बने हैं, लेकिन विराट कोहली ने सबसे कम पारी लिया है। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्होंने बारह हज़ार रन पूरे करने के लिए दो सौ इक्यावनवें पारी में इसको पूरा किया था। दो सौ इक्यावन पारी इन्होंने लिया था। सॉरी, मैच की अगर बात करें तो इन्होंने दो सौ इक्यावन मैच खेला था, दो सौ इक्यावन मैच खेला था और कुल दो सौ बयालीसवीं पारी में इन्होंने बारह हज़ार रन को पूरा किया था। इससे पहले रिकी पॉन्टिंग, सचिन तेंदुलकर, कुमार संगकारा, उसके अलावा महेला जयवर्धने, और सनत जयसूर्या ने यह कारनामा किया है। सबसे पहले यह कारनामा सचिन तेंदुलकर के द्वारा किया गया था। पहली बार पहली बार बारह हज़ार रन सचिन तेंदुलकर ने पूरा किया था। सचिन ने पहली बार बारह हज़ार रन को पूरा किया था। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अधीन कौन सा उपभोक्ता का अधिकार नहीं है? तो सबसे पहले उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम जो है वह 2019 में पारित किया गया था और इसे जो है वह 20 जुलाई 2020 से प्रभावी कर दिया गया था, यानी कि यह उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2020 से प्रभावी हो गया था। अब साथियों, जब उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 है उसके अंतर्गत आप जो है वस्तु का चयन कर सकते हैं, यानी कि आप कंज्यूमर है, खरीद रहे हैं तो आपको अधिकार है कि आप अपने हिसाब से अपने मन पसंदीदा वस्तु को खरीदें, तो चयन करने का आपको अधिकार है एज ए कस्टमर। फिर निवारण की अगर बात करें, जैसे मान लीजिए किसी भी प्रोडक्ट को लेके अगर आपको कंप्लेन करनी है, उसके लिए कंज्यूमर फॉर्म बना हुआ है, तो निवारण यानी कि आपकी शिकायत का निवारण करने का अधिकार आपको है, तो ऑप्शन सी भी यहाँ से सही है। सूचना का अधिकार, मान लीजिए उस प्रोडक्ट पर उसके, उससे related expiry date, manufacturing date या उसमें मिले हुए इंग्रेडिएंट्स है, ठीक है, उससे संबंधित, उस प्रोडक्ट से संबंधित तमाम जानकारी आपको जानने का हक है, यानी कि सूचना का अधिकार है, लेकिन काम का अधिकार नहीं है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या 10, उदासीनीकरण अभिक्रिया यानी कि यह एक प्रोसेस है, इसमें एक नया तत्व बनता है, उसे क्या कहते हैं? उसे साथियों नमक का निर्माण होता है। इस उदासीनीकरण अभिक्रिया है उसमें आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड और आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड, सोडियम हाइड्रोक्साइड के बीच अभिक्रिया होती है और फलस्वरूप साथियों वह आपका नमक और पानी तैयार होता है, जो कि आपका क्या निकलेगा, N A C L plus H two O, H two O का निर्माण होगा। यह हाइड्रोक्लोरिक एसिड है आपका, हाइड्रोक्लोरिक, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है और यह आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड है। यह आपका सोडियम, चूंकि लिख दे रहे हैं समझाने का जो है सोडियम, यह, यह है सोडियम हाइड्रोक्साइड, समझा के आपको। एक स्टूडेंट ने साथियों कमेंट किया था, यहाँ पे तो कहना नहीं था कि आपको मतलब तुम्हें कुछ नहीं आता, आप बस कट कॉपी पेस्ट कर रहे हैं। चलिए कोई दिक्कत नहीं, उनको मैं धन्यवाद देता हूँ कि उन्होंने मुझे थोड़ा सा मोटिवेट कर दिया। तो अब मैं कट कॉपी पेस्ट नहीं, आपको फुल्ली जो है वो इन्फॉर्मेशन प्रदान करने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। प्रश्न संख्या 11, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना निम्नलिखित में से किस वर्ष की गई थी? देखिए इनकी स्थापना की अगर हम बात करते हैं इनकी स्थापना 6 अप्रैल 1980 को की गई थी। भारतीय जनता पार्टी की स्थापना 6 अप्रैल 1980 को की गई थी, लेकिन इससे पूर्व उन्नीस सौ इक्यानवे में जब यह इस्टेब्लिश्ड हुआ था तो यह भारतीय जनसंघ के नाम से हुआ था। भारतीय जनसंघ के नाम से इस भारतीय जनता पार्टी का, चूँकि पहले भारतीय जनता पार्टी नहीं था, यह 6 अप्रैल 1980 को अस्तित्व में आया था, माने कि भारतीय जनता पार्टी के नाम से इसकी स्थापना हुई थी। इससे पहले यह उन्नीस सौ इक्यावन से शुरुआत हुई थी इसकी, तो यह भारतीय जनसंघ के नाम से जाना जाता था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 12, निम्नलिखित देशों में से कौन सा देश 1.8 किलोमीटर लंबे फेनी पुल से जुड़े हैं? देखिए फेनी पुल जो है वह फेनी नदी पर बनाया गया है, फेनी नदी पर इसका निर्माण किया गया है और यह आपका भारत और बांग्लादेश के बीच है। भारत और बांग्लादेश के मध्य जो है इसका निर्माण किया गया है। इस फेनी पुल के माध्यम से त्रिपुरा में, त्रिपुरा का सबरम है, ठीक है, त्रिपुरा का सबरूम लिखिए, त्रिपुरा का सबरूम है, इसको बांग्लादेश के रामगढ़ से जोड़ा जाता है। बांग्लादेश के रामगढ़ से, बांग्लादेश के रामगढ़ से यह जुड़ता है इस फेनी पुल के माध्यम से। तो फिलहाल इसका आंसर क्या हो गया आपका? भारत और बांग्लादेश के मध्य यह फेनी, फेनी नदी, जो फेनी नदी पर इस फेनी पुल का निर्माण किया गया है। प्रश्न संख्या 13, डैश के बाद विराट कोहली इंग्लैंड में आयोजित एक श्रृंखला में 2 टेस्ट मैच जीतने वाले दूसरे भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं। इससे पहले जो है यह कपिल देव के नाम रिकॉर्ड था, यह 35 वर्ष पहले था नाम, ठीक है। उसके बाद विराट कोहली ने इस तरह का कारनामा किया है जो कि एक टेस्ट श्रृंखला में 2 टेस्ट मैच जीतने वाले दूसरे भारतीय कप्तान बन गए हैं, वो भी इंग्लैंड में। यह रिकॉर्ड जो है वह आपका 6 सितंबर 2020 को इंग्लैंड के खिलाफ बनाया गया था। प्रश्न भी आपका इंग्लैंड से पूछा गया है और इस टेस्ट सीरीज में भारत ने इंग्लैंड की सरजमी पर, इंग्लैंड की धरती पर इंग्लैंड के खिलाफ साथियों जो है वह 2 मैच को विन किया था, 2 टेस्ट मैच जीते थे। प्रश्न संख्या 14, हिंद महासागर विश्व का डैश महासागर है। हिंद महासागर की अगर हम बात करें तो इसका क्रम जो है सबसे बड़े की अगर हिसाब से अगर बात करें तो हिंद महासागर तीसरा सबसे बड़ा महासागर है, जबकि अगर बात करें तो प्रशांत महासागर जो है, प्रशांत महासागर यह जो है वह सबसे बड़ा है। उसके बाद दूसरे नंबर पर आपका आता है अटलांटिक महासागर। अटलांटिक महासागर साथियों बार बार महासागर नहीं लिखते। तीसरे नंबर पर आपका हिंद महासागर आ जाता है, हिंद महासागर आता है। और चौथे पर आपका अंटार्कटिक आ जाता है, चौथे पर अंटार्कटिक, ठीक है। और पांचवें की अगर बात करें तो आर्कटिक महासागर आता है। तो हमसे प्रश्न में साथियों पूछा क्या गया था, हिंद महासागर विश्व का कौन सा महासागर है? तो ये अभी आपने अभी आपको बताया गया है कि यह तीसरा सबसे बड़ा महासागर है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या पंद्रह, छठी शताब्दी ईसा पूर्व से बाद तक पंच चिन्हित सिक्के जो कि चांदी और निम्नलिखित में से किस धातु से बने थे? तो तांबे के बने होते थे, जो कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व में इस तरीके के सिक्के का निर्माण किया जाता था, जो कि जो भी ये सिक्के होते थे वह चांदी और तांबा के धातु से निर्मित होते थे। प्रश्न संख्या सोलह, माही और सोम नदियों के संगम पर निम्नलिखित में से कौन सा उत्सव मनाया जाता है? देखिए प्रश्न में आपको दो नदी दिया है, एक माही एक सोम, और तीसरा आपका जाखम हो जाएगा, ठीक है, जो कि प्रश्न में आपका नहीं दिया है। यह तीन नदी आपस में मिलती है, माही, सोम और जाखम। तो यहाँ पे त्रिवेणी का निर्माण होता है, त्रिवेणी संगम बनता है, त्रिवेणी संगम का निर्माण होता है। कहाँ पे आपका? राजस्थान के डूंगरपुर में, राजस्थान के डूंगरपुर में यह तीनों नदी का संगम बनता है, जिससे त्रिवेणी संगम का निर्माण होता है। और यहीं पे एक बेनेश्वर जगह पड़ता है, उसी पर बेनेश्वर उत्सव मनाया जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। साथियों अगर आप इस तरीके के एनालिसिस से अगर आप बेहतर फील करते हैं तो प्लीज़ कमेंट करें और वीडियो को लाइक करें, तब भी मुझे पता चल पाएगा कि आप संतुष्ट हैं कि नहीं। प्रश्न संख्या सत्रह, ओमान की खाड़ी और लाल सागर हिंद निम्न महासागर का हिस्सा है। देखिए ओमान की खाड़ी और लाल महासागर के बारे में पूछा गया है कि यह किस महासागर की, यह जो खाड़ी है वह किस महासागर के पार्ट का हिस्सा है, किस महासागर का पार्ट है। तो साथियों यह हिंद महासागर का पार्ट है। और हिंद महासागर के बारे में अगर हमने बात किया था तो यह क्या है, आकार में तीसरा सबसे बड़ा महासागर है। पहला आपका प्रशांत महासागर था। चलिए अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या अट्ठारह, जनगणना 2011 के अनुसार निम्नलिखित में से किस राज्य में जनसंख्या घनत्व भारत में सबसे कम है? यहाँ पे सबसे कम की आपसे प्रश्न में पूछा गया है, तो सबसे कम हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पे सत्रह व्यक्ति, सत्रह व्यक्ति जो है प्रति वर्ग किलोमीटर रहते हैं, प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। तो बार बार हम प्रति वर्ग किलोमीटर नहीं लिखेंगे। नागालैंड की अगर बात करें तो नागालैंड में 119 व्यक्ति, व्यक्ति जो है वह प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं या रहते हैं। मिजोरम में बावन व्यक्ति, 52% जो है वह प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। और सिक्किम में 86 परसेंट, 86 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं।
बहरहाल हमारा आंसर क्या बनेगा, चूँकि सबसे कम पूछा गया था तो अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। यहाँ जो है वह सत्रह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर निवास करते हैं। प्रश्न संख्या उन्नीस, निम्न में से अक्रिय विटामिन डी कौन सा है? देखिए विटामिन डी को जो है कैल्सीफेरोल नाम से जानते हैं, तो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, अर्गा कैल्सीफेरोल। आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। अगर बात करें ऑप्शन नंबर बी की, एस्कॉर्बिक एसिड, तो यह कौन सा होता है? विटामिन सी की अगर बात करें तो इससे संबंधित है। थायमिन, ये थियामीन है, इसको थायमिन कहते हैं, ठीक है, यह थायमिन होता है जो कि विटामिन बी को थायमिन के नाम से जाना जाता है। प्रश्न संख्या प्रश्न संख्या आपका बीस, प्रश्न नंबर बीस में आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष में पुर्तगालियों ने गोवा पर विजय प्राप्त की थी। देखिए पुर्तगालियों ने गोवा को जीता था पंद्रह सौ दस ईस्वी में, ठीक है, पंद्रह सौ दस ईस्वी में पुर्तगालियों के द्वारा गोवा को जीता गया था। और यह जो था अल्बुकर्क, अल्बुकर्क जो था उसने बीजापुर के सुल्तान इस्माइल आदिल शाह को हराया था। अल्बुकर्क के द्वारा बीजापुर के शासक थे, बीजापुर के शासक थे इस्माइल आदिल शाह, इस्माइल आदिल शाह। इस इस्माइल आदिल शाह को फ्रांसिस्को द अल्बुकर्क के द्वारा पराजित किया गया था और 1510 में गोवा पर कब्जा कर लिया गया था। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या 21, कनकलता बरुआ एक किशोर स्वतंत्रता सेनानी थी, वे कहाँ की रहने वाली थी, किस स्टेट से वह बिलोंग करती थी? तो यह जो है असम से उनका संबंध था। वह 18 वर्ष की उम्र में शहीद हो गई थी, ठीक है, 18 वर्ष की उम्र में शहीद हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन में उनका एक महत्वपूर्ण योगदान था। प्रश्न संख्या 22, राजा आम्भी कहाँ के शासक थे? राजा आम्भी तक्षशिला के शासक थे, वहाँ के राजा थे। चूँकि वर्तमान में अगर बात करें तो तक्षशिला पाकिस्तान क्षेत्र में पड़ता है। और यह जो थे राजा आम्भी वह सिकंदर के समकालीन थे, यह सिकंदर के समकालीन थे। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेईस, निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से बच्चों में सूखा रोग होता है? तो देखिए स्कर्वी कहा जाता है, ठीक है ना, सूखा रोग की अगर बात करें, ठीक है, वैसे स्कर्वी जो है आपका विटामिन सी की कमी से होता है स्कर्वी। और आपको पूछा जा रहा है रिकेटस, ठीक है, रिकेट्स जो है कभी-कभी हिंदी समझिएगा तो इंग्लिश में परेशानी होगी, तो सूखा रोग जो रिकेट्स है वह विटामिन डी की कमी से होता है। तो आंसर हमारा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा।
विटामिन ए की कमी से रतौंधी होती है और बहुत सारी अन्य सारी प्रॉब्लम हो सकती है। ई की अगर बात करें तो इसकी कमी से एनीमिया होता है, एनीमिया। प्रश्न संख्या चौबीस, ट्वेंटी फोर नंबर प्रश्न, एक आवेशित पिंड के द्वारा किसी अन्य आवेशित या अनावेशित पिंड पर लगाए जाने वाले बल को निम्नलिखित में से कौन सा बल कहा जाता है? तो इसे स्थिर वैद्युत बल के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। दोस्तों यह एक प्रकार का डिफिनीशन था, तो इसमें बहुत ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं है। प्रश्न संख्या 25, प्रधानमंत्री जन धन योजना, इसके तहत खोले गए बैंक खाते के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो सबसे पहले अगर बात करें तो जनधन की शुरुआत, यह जनधन योजना थी, इसकी शुरुआत जो है 28 अगस्त 2014 को माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र सिंह मोदी के द्वारा शुरू किया गया था। इससे संबंधित पूछा गया है कि कौन सा ऑप्शन आपका गलत है। खाता धारक को रुपे डेबिट कार्ड प्रदान किया जाता है, तो बिल्कुल मिलता है। बैंक से असंबंधित व्यक्ति के लिए एक साधारण बैंक, साधारण बचत बैंक खाता खोला जाता है। इस ऑप्शन को आप ध्यान से समझेंगे। इसमें आपको लगेगा कि भाई अल्टर दे दिया है, अल्टर नहीं है, यानी कि पहले से बैंक से जो जुड़े नहीं रहेंगे वही जनधन खाता खोल पाएंगे। पॉइंट वन, तो यह इसीलिए असंबंधित व्यक्ति लिखा है, बैंक से उनका कोई संबंध नहीं है। साथियों अगर मान लीजिए कि बैंक में अगर एम्प्लॉय ही है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, एम्प्लॉय है, तो क्या वह जनधन खाता खोल पाएंगे? बिल्कुल नहीं, अनएप्लीकेबल होंगे, वह नहीं खोल पाएंगे। ठीक है, तो यह भी सही आपका स्टेटमेंट है। फिर ऑप्शन नंबर सी में कह रहा है कि प्रधानमंत्री जनधन योजना खातों में जमा राशि पर कोई ब्याज नहीं मिलता है। देखिए साथियों, इस पर इंटरेस्ट पेड जो है किया जाता है, चूँकि वह सेविंग अकाउंट है, तो ऐसा नहीं है, ब्याज मिलता है। तो सी तो हमारा यहाँ से गलत हो गया। और पात्र खाता धारकों के लिए दस हज़ार तक की ओवरड्राफ्ट यानी कि ओडी की सुविधा उपलब्ध है, बिल्कुल उपलब्ध है। तो हमारा ऑप्शन नंबर सी गलत होगा, बाकी के सारे ऑप्शन हमारे सही हैं। प्रश्न संख्या 26, लेब्राडोर सागर और भूमध्य सागर किस महासागर का हिस्सा है? तो यह जो है आपका अटलांटिक महासागर का हिस्सा है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से आपका करेक्ट आंसर बनेगा। दोस्तों हमने शुरू में भी प्रश्न में किया था कि सबसे बड़ा कौन सा हो जाएगा, हिंद महासागर, सॉरी प्रशांत महासागर, और हिंद महासागर तीसरे नंबर पर है, प्रशांत महासागर पहले नंबर पर है। और यहाँ पे आर्कटिक महासागर की बात करें तो यह चौथे नंबर पर है, यानी कि सबसे बड़ा महासागर की बात कर रहा है। अटलांटिक महासागर का क्रम जो है शुरुआत से दूसरा है। प्रश्न संख्या सत्ताईस, ट्वेंटी सेवन नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि प्यूर्टो रिको खाई, ठीक है, यानी कि यह प्यूर्टो ट्रेंच जो है वह निम्नलिखित में से किस महासागर में अवस्थित है अथवा स्थित है? तो यह जो है अटलांटिक महासागर में पड़ता है।
अटलांटिक महासागर दूसरा सबसे बड़ा महासागर है। प्रश्न संख्या 28, मुगल साम्राज्ञी नूरजहां के द्वारा उनके पिता की याद में बनवाया गया इतिमाद उद-दौला, ठीक है ना, एतमादुद्दौला बोला जाता है, एतमाद, एतमाद उद-दौला ऐसे भी बोला जाता है, उद-दौला ऐसे भी बोला जाता है, और उद्दौला इस तरीके से भी लिखा जाता है, कई जगह कई तरीके से है। जैसे इसी प्रश्न में देखिए इतिमाद लिखा हुआ है, ठीक है, तो आपको हिस्ट्री के बुक में अलग-अलग तरीके से देखने को मिल जाएंगे, तो इसमें बहुत बड़ा बवंडर खड़ा नहीं करना है। यह आपका इतमाद उद-दौला या इतमाद उद-दौला दोनों आपका एक ही है। यह नूर जहां के पिता की याद में, जो कि मिर्जा गियास था, मिर्जा जो है वह गियास, मिर्जा गियास बेग था, इसी के याद में नूर जहां के द्वारा यह एतमादुद्दौला का मकबरा का निर्माण किया गया। यह पितुदुरा शैली में इसका निर्माण किया गया था। अगर आप नूर जहां के बारे में बात करेंगे तो यह जो है जहांगीर की बेगम थी। नूर जहां जो है वह आपकी जहांगीर की बेगम थी। इसका निर्माण जो है वह 1622 से 28 के समय कराया गया था। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 29। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अनुसार निम्नलिखित में से किसे उपभोक्ता माना जाता है, किसे हम कंज्यूमर मानेंगे? तो ऑप्शन ए में कह रहा है कि एक व्यक्ति जो प्रतिफल के एवज में किसी भी माल या सेवा की खरीदारी करता है उसे ही कंज्यूमर कहा जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा answer number option number A. और उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 में मोदी गवर्नमेंट के द्वारा इसे पारित किया गया था और यह जो है 20 जुलाई 2020 से यह क्या हो गया था, प्रभावी हो गया था। बार बार प्रश्न आ रहे हैं और आपका जो है यह क्या हो रहा है, बार बार रिपीट हो रहा है। इससे क्या हो रहा है, अभ्यास जो है और बेहतर हो पा रहा है। प्रश्न संख्या 30, भारतीय जनता पार्टी की स्थापना इनमें से किस वर्ष हुई थी? अभी हमने इसके बारे में डिस्कस किया था। इसकी जो है वह जो है स्थापना 1980 में हुई थी। उससे पहले जो है यह 1991 में भारतीय जनसंघ के नाम से थी। भारतीय जनसंघ के नाम से यह स्थापित हुई थी। बाद में 1980 में 1980 में इसे क्या किया गया था, भारतीय जनता पार्टी के नाम से स्थापित किया था 6 अप्रैल 1980 को। प्रश्न संख्या 31, थोड़ा सा धीरे धीरे चलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। प्रश्न संख्या 31 में कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय आंदोलन में पहली बार बड़े पैमाने पर महिलाओं की भागीदारी देखी गई थी? तो यह था आपका सविनय अवज्ञा आंदोलन, ऑप्शन नंबर सी।
सविनय अवज्ञा आंदोलन जो है उसकी शुरुआत 12 मार्च 1930 को की गई थी। 12 मार्च 1930 को की गई थी और इसकी शुरुआत दांडी मार्च से शुरू हो गई थी। सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत दांडी मार्च से। महात्मा गांधी के द्वारा जो है ग्यारह सूत्री मांग किया गया था, ग्यारह सूत्री मांग किया गया था, उसमें अंग्रेज की तरफ से पॉजिटिव जो है रिएक्शन नहीं आया था, सकारात्मक प्रतिक्रिया नहीं आया था। इसी के कारण गांधी जी के द्वारा जो है इस सविनय अवज्ञा को स्टार्ट किया गया था, शुरू किया गया था। इस सविनय अवज्ञा आंदोलन में महिलाओं ने काफ़ी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया था, यानी कि महिलाओं की तादाद जो थी वह अच्छी खासी थी। खिलाफत आंदोलन की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत जो है वह 1919 में हुई थी और स्वदेशी आंदोलन जो है वह बंगाल विभाजन के खिलाफ था। उसमें विदेशी वस्तुओं की क्या की गई थी, होली जलाई गई थी, उसका बहिष्कार किया गया था विदेशी वस्तुओं का, और स्वदेशी के स्वदेशी वस्तुओं को अपनाने पर बल दिया गया था। इसीलिए स्वदेशी आंदोलन 1905 में हुआ था। इसके अलावा असहयोग आंदोलन की बात करें तो यह आपका 1920 में शुरू हुआ था। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 32, प्रोटोजोआ किस रोग के किस रोग के रोग कारक होते हैं? देखिए यह मलेरिया के कारक, ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। वैसे साथियों यह मादा एनोफिलीज मच्छर के काटने से होता है, तो हमारा क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। और इससे क्या होता है आपका प्लीहा जो है, प्लीहा जिसे इंग्लिश में स्प्लीन कहते हैं साथियों, स्प्लीन है ना, यह स्प्लीन आपका इस रोग में अधिक प्रभावित होता है। प्रश्न संख्या तैंतीस, थर्टी थ्री, मिट्टी की सबसे निचली परत को, यानी कि जिस मिट्टी का सबसे निचला लेयर होता है उसे क्या कहा जाता है? तो उसे जो साथियों तन सेल के नाम से जानते हैं, ऑप्शन नंबर सी। अगर आपको ऑप्शन में साथियों दे दिया रहता बहुत सारा, जैसे सी संस्तर दिया रहता, ठीक है ना, सी संस्तर, बी संस्तर, है ना, संस्तर, ए संस्तर मान लेते हैं, अगर इस तरीके से दिया रहता है ना, या डी संस्तर ऐसा दिया रहता, तो आपको सी संस्तर के साथ जाना चाहिए, ठीक है, तल सेल था, तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या थर्टी फोर, तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर जिसे पोरिया कोइल या बड़ा मंदिर भी कहा जाता है, किस भारतीय राज्य में यह स्थित है? तो यह आपका तमिलनाडु में पड़ता है। एक यह शिव मंदिर है, यह जो है तंजावुर का बृहदेश्वर मंदिर जो है वह शिव को समर्पित मंदिर है। इस मंदिर का निर्माण जो है, इस मंदिर का निर्माण द्रविड़ शैली में हुआ है। इस मंदिर का निर्माण आपका द्रविड़ शैली में हुआ है। यह आपका बिल्कुल भी साथियों कॉपी पेस्ट नहीं है। अगर आप चाहें तो इसके मैगजीन को यानी यानी कि जो सेट हम करा रहे हैं आरबीडी का, उस सेट को आप ले करके उसके एनालिसिस को देख सकते हैं। आपको कहीं से यह कॉपी पेस्ट नहीं है। तो आप कमेंट में प्लीज़ कॉपी पेस्ट नहीं लिखिएगा, दिल पे लगता है साथियों। चूँकि मैं मेहनत करता हूँ और आपकी तरफ से यह कमेंट आता है कि भाई तुम्हें कुछ नहीं आता, आप कॉपी पेस्ट करते हो, तो थोड़ा सा रिस्पेक्ट तो बनता है। फिर भी कोई दिक्कत नहीं, आप स्वतंत्र हैं, जिस तरीके का कमेंट चाहे कर सकते हैं, मैं तो रुकने वाला नहीं। इसके अलावा अगर हम बात करें, इस तंजावुर मंदिर का निर्माण जो है वह राजा राज चोल के द्वारा किया गया था। राजा राज चोल ने इस मंदिर का निर्माण करवाया था। प्रश्न संख्या 35, बाबर ने डैश नामक युद्ध पद्धति की शुरुआत की थी। तो इसने तुलुगमा यानी कि तुगलकनुमा ऐसा भी बोला जाता है, तुगल, देखिए मिस्टेक हो रहा है, तुगलनुमा ऐसा भी कहीं कहीं आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, तुलुगमा। तो कई तरीके से देखने में रहेगा, आपको सेंस को पकड़ना है। तुगलकनुमा, तुगलुमा या तुलुगमा, इस तरीके से तीन तरीके से लिखा हुआ। अभी तक तो मैंने जो हिस्ट्री की बुक देखी है उसमें तीन तरीके से लिखा हुआ है, तो इसमें कंफ्यूज नहीं हो रहा है, आप हम लोग आंसर को पकड़ लेंगे। तो इस तुगलमा पद्धति का पहली बार जो है वह पानीपत के प्रथम युद्ध में, जो कि आपका इब्राहिम लोदी और बाबर के मध्य लड़ा गया था, इसी युद्ध में इस शैली का यूज, यूज किया गया था। इसमें क्या हुआ था, उक्का टाइप का बम टाइप का होता था जो तोप से गोले बरसाए जाते थे, और इस तरीके से गोले को बरसता देख के जो है वह इब्राहिम लोदी की सेना में हलचल मच गई थी, क्योंकि उस लोगों ने इस टाइप का पहले जो है हमला नहीं देखा था, इस टाइप का बमबारी नहीं देखा था, तोपों का तोप के द्वारा जो है बमबारी नहीं देखा था। और इससे घबरा कर, चूँकि अगर बाबर की सेना को देखा जाए तो बाबर की सेना के, के कई गुना सैनिक थे इब्राहिम लोदी की सेना में, फिर भी इस पद्धति के द्वारा जो क्या किया गया था, उनके सैनिकों को तीतर बीतर कर दिया गया था, उनके शारीरिक जो है वह घबरा गए थे और इस कारण से इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था, मारा गया था बाबर के द्वारा। और अगर बात करें तो बाबर जो था वह मुगल वंश का संस्थापक था। मुगल वंश की स्थापना, स्थापना जो है वह बाबर के द्वारा किया गया था। यह पानीपत का युद्ध जो हुआ था साथियों, एग्जामिनेशन में आपसे प्रश्न पूछा जाता है, तो यह 21 अप्रैल 1526 को हुआ था।
बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य में, जिसमें बाबर विजय हुआ था, इब्राहिम लोदी की पराजय हुई थी। प्रश्न संख्या thirty six thirty six number प्रश्न में कह रहा है कि दिसंबर 2020 में निम्नलिखित में से किसने लोकसभा के महासचिव का पदभार ग्रहण किया है? तो यह जो है पद उत्पल कुमार सिंह के द्वारा ग्रहित किया गया है। उत्पल कुमार सिंह को जो है वह लोकसभा के महासचिव के पद पर बैठाया गया है। प्रश्न संख्या थर्टी सेवन, भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई, इसके संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, कौन सा गलत है? आरबीआई देश की विदेशी मुद्रा भंडार का संरक्षक है, एफडीआई का, तो बिल्कुल है। आरबीआई सरकार का बैंकर है, यह भी सही है। आरबीआई बैंकर का बैंक है, यह भी सही है। आरबीआई केंद्र सरकार के लिए वार्षिक बजट तैयार करता है। देखिए, यह वार्षिक बजट जो है वो आरबीआई के द्वारा नहीं किया जाता है तैयार, यह वित्त मंत्रालय के विभाग के द्वारा, वित्त मंत्रालय जो है उसका जो आर्थिक मामला है, आर्थिक, आर्थिक मामला जो है, आर्थिक मामले के विभाग के द्वारा जो है इसे तैयार किया जाता है। आर्थिक मामले के विभाग के द्वारा इसे तैयार किया जा सकता है। हैंडराइटिंग तो सर बिल्कुल गंदा है, इस, इस बात से तो मैं एग्री करता हूँ। चलिए कोई बात नहीं, मैटर आप तक पहुँच रहा है, यही बहुत अच्छा है। अगर बात करें आरबीआई की स्थापना की, तो इसकी स्थापना जो है एक अप्रैल 1935 को की गई थी। प्रश्न संख्या 38, भारी उद्योग और सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय के द्वारा जारी दिशा निर्देशों के अनुसार महारत्न का दर्जा प्राप्त करने हेतु पात्र होने के लिए केंद्रीय सार्वजनिक क्षेत्र के उद्यम को निम्नलिखित में से कौन सी शर्त पूरा करना चाहिए? यानी कि अगर जो है किसी भी इंडस्ट्री को सार्वजनिक उद्यम मंत्रालय के द्वारा जो है एक क्राइटेरिया होता है जिससे उन्हें महारत्न का दर्जा दिया जाता है, यह कौन-कौन से क्राइटेरिया को पूरा करना होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए में लिखा हुआ है कि पिछले पाँच वर्ष के दौरान कर के बाद यानी कि टैक्सेस पे करने के बाद पाँच हज़ार करोड़ से अधिक का औसत वार्षिक जो है शुद्ध लाभ होना चाहिए। निवल का मतलब साथियों, यहाँ निवल का मतलब है शुद्ध लाभ से, है ना, शुद्ध लाभ होना चाहिए, है ना। तो इस तरीके से पाँच वर्ष नहीं, यहाँ पे क्या होना चाहिए, तीन वर्ष होना चाहिए, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा क्या है, गलत है। पिछले तीन वर्ष होना चाहिए जिसके दौरान पाँच हज़ार करोड़ रुपए से अधिक का वार्षिक क्या होना चाहिए, शुद्ध लाभ होना चाहिए। ऑप्शन नंबर बी को पढ़ते हैं। पिछले पाँच वर्षों में, इस पाँच वर्ष को काटिए, किसी में पाँच वर्ष नहीं होगा, इसमें भी तीन वर्ष होगा। देखिए दूसरा पॉइंट आप याद रखेंगे, रट्टा नहीं मारना है, समझ लीजिए, क्योंकि एग्जामिनेशन में कई तरीके से प्रश्न आ सकते हैं, तो फैक्ट याद रखना ज़्यादा बेहतर है।
पिछले तीन वर्षों में, इस पाँच वर्ष को हटा दीजिए, ये तो गलत हो गया स्टेटमेंट। पिछले तीन वर्षों के दौरान जो है वह पच्चीस हज़ार करोड़ से अधिक का औसत यानी कि एवरेज जो है वह एनुअल एनुअल एवरेज जो है वह टर्नओवर पच्चीस हज़ार करोड़ से अधिक का होना चाहिए। और ऑप्शन नंबर सी की बात करें तो यह भी पाँच वर्ष से तो गलत हो गया। तो पिछले तीन वर्षों के औसत वार्षिक शुद्ध लाभ पंद्रह हज़ार करोड़ से अधिक का होना चाहिए, ठीक है, और यह भी होना चाहिए। तो यह तीनों के तीनों गलत हो गए चूँकि सब में पाँच वर्ष दे रखा है। और डी में कह रहा है कि नवरत्न का दर्जा प्राप्त होना चाहिए। नवरत्न ऑलरेडी पहले से होइएगा तभी तो महारत्न का दर्जा हासिल मतलब महारत्न का दर्जा जो है वह प्रदान किया जाएगा। तो सीधी सी बात है, तो हमारा क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। प्रश्न संख्या थर्टी नाइन, निम्नलिखित में से किस बाघ अभ्यारण्य को दस वर्षों के लक्ष्य के साथ स्थान पर चार वर्षों में बाघों की संख्या को दोगुना करने के लिए नवंबर में पहला अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार टी एक्स टू है ना, यानी कि टाइगर के जो है बाघों की संख्या को दोगुना करने का यह टी एक्स टू है, इस यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। तो पहले टारगेट रखा था कि दस वर्षों में बाघों की संख्या को दोगुना करना है, बाद में इसे क्या कर दिया गया, इस क्राइटेरिया को कर दिया गया कि चार वर्षों में इस बाघों की संख्या को दोगुना करना है। और इसके अंतर्गत जो है वह अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार जिसे टी एक्स टू कहते हैं ना, इस यह प्रदान किया गया है। तो यह पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य को यह टी एक्स टू पुरस्कार प्रदान किया गया है। यह जो आपका टी एक्स टू है इसका अर्थ की अगर बात करें भाई इसका अर्थ क्या है, तो इसका मतलब है tigers time two, tigers time two इसका मूल अर्थ है। और यह जो है पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य को प्रदान किया गया है। यह आपका पीलीभीत बाघ अभ्यारण्य जो है वह उत्तर प्रदेश में पड़ता है। प्रश्न संख्या चालीस, केंद्र सरकार के द्वारा सितंबर 2021 में प्रण यानी कि प्रण जो है इस पोर्टल को लॉन्च किया गया। प्रण का पूर्ण रूप क्या है, प्रण का फुल फॉर्म शाब्दिक अर्थ क्या है, तो इसका पूर्ण फुल फॉर्म है पूर्ण रूप portal for regulation of air pollution in non attainment cities, यानी कि वायु के गुणवत्ता के बारे में जो रिपोर्ट प्रस्तुत किया गया है वह कौन इसमें क्राइटेरिया फुलफिल नहीं किया है, इसी संबंधित का यह जारी आंकड़ा किया जाता है, इसमें आंकड़ा को जारी किया जाता है जो कि कौन-कौन ने इस टारगेट को, इस जो है कंडीशन को जो तय किया गया है मानक, उसको पूरा नहीं किया गया है, उन्हीं का यह डाटा क्या करता है, रिकॉर्ड करता है, पब्लिश करता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 41, 41 नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि किस कमान में नौसेना, वायुसेना, सेना और तटरक्षक की संपत्ति से जुड़े बड़े पैमाने उस पर संयुक्त सैन्य अभ्यास जो कि एक्स कवच है, इसका आयोजन किया गया है। इसका आयोजन जो है वह अंडमान एंड निकोबार कमांड के अंतर्गत किया गया है। ठीक है, देखिए प्रश्न में आपसे पूछा गया था कि नौसेना, सेना, वायुसेना और तटरक्षक, ठीक है, नेवी की अगर बात कर रहे हैं, ठीक है, कोस्टल की अगर बात कर रहे हैं, कोस्टल गार्ड की, उससे संपत्ति से जुड़े जो बड़े पैमाने पर ज्वाइंट नेवी एक्सरसाइज थी, ज्वाइंट नेवी एक्सरसाइज वह एक्स कवच था। इसका आयोजन कहाँ किया गया? अंडमान एंड निकोबार कमांड पे। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 42, बयालीस नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि मेडेन मियामी ओपन टाइटल 2023 किसने जीता है? इस टाइटल को जो है वह डेनियल मेदवेदेव के द्वारा जीता गया है, जो कि आपके रूस से संबंधित है। यह जो है रूस के पेशेवर जो है टेनिस खिलाड़ी हैं। अगर हम बात करें नोवाक जोकोविच की, जो कि नोको नोवाक जोकोविच है वह सर्बिया के टेनिस प्लेयर हैं, सर्बिया देश से इनका संबंध है। इनके द्वारा जो है वह फ्रेंच ओपन, ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन का टाइटल जीता गया है। इन्होंने कौन सा जीता है याद रख लेंगे, French, Australian, Australian, French Open, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन और यूएस ओपन का टाइटल जीता है, यूएस ओपन का टाइटल जीता है। जबकि अगर हम बात करें कि आपका विम्बलडन कौन जीता है, विम्बलडन, विम्बलडन का अगर खिताब जो है वह कार्लोस अल्कराज ने जीता है, कार्लोस अल्कराज ने। उन्होंने नोवाक जोकोविच को हराकर यह टाइटल जीता है। राफेल नडाल का संबंध स्पेन के से है। रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के पूर्व टेनिस खिलाड़ी है, स्विट्जरलैंड से इनका संबंध था, है ना, यह यहाँ के पूर्व टेनिस खिलाड़ी रह चुके हैं। और डेनियल मेदवेदेव का संबंध जो है वह रूस से है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तैंतालीस, फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किस देश ने पामाचिम एयरबेस स्पेस पोर्ट से सोबिट प्रक्षेपण यान के द्वारा ओफेक 133 जासूसी उपग्रह को अंतरिक्ष में सफलतापूर्वक जो है वह प्रक्षेपित किया है? तो यह किया गया है इजराइल के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। इस प्रश्न में साथियों उतना कुछ खास नहीं है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 44।
यूनाइटेड किंगडम की रॉयल एयरफोर्स में वारंट ऑफिसर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो यह इस इस पद पर नियुक्त किया गया है सुब्बी सुब्रमण्यम को, जिन्हें क्या किया गया है? यूके की, यानी कि यूनाइटेड किंगडम की, उसमें रॉयल एयरफोर्स में वारंट ऑफिसर के पद पर इन्हें चयनित किया गया है, अपॉइंट किया गया है, अथवा साथियों कह सकते हैं नियुक्त किया गया है। यह सुब्बी सुब्रमण्यम भारतीय मूल के हैं। प्रश्न संख्या 45, खाद्यान्न जागरूकता और खाद्यान्न कार्रवाई में सहायता का अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है? तो इसे प्रत्येक साल 4 अप्रैल को यहाँ पे क्या किया जाता है, सेलिब्रेट किया जाता है खाद्यान्न से संबंधित मुद्दों के लिए लोगों को जागरूक करने के लिए। तो हमारा क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर होगा। प्रश्न संख्या 46, Institute for Energy Economics and Financial Analysis IEEFA और JMK research and analytics इसकी नई संयुक्त रिपोर्ट के अनुसार, यह रिपोर्ट है जो कि I double E F A और जे एम के, ठीक है, इनकी ज्वाइंट रिपोर्ट है, एक साथ इन्होंने स्टडी करके रिपोर्ट प्रस्तुत किया है। इसके अनुसार भारत किस वर्ष तक दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा सौर फोटोवोल्टिक निर्माता बन जाएगा? पहले पर तो आपका चीन है और यह टारगेट है कि भारत 2026 तक क्या किया जाए, कर लेगा, सोलर सबसे बड़ा सौर फोटोवोल्टिक निर्माता बन जाएगा, फोटोवोल्टिक निर्माता बन जाएगा 2026 तक भारत। अभी क्या है, चाइना प्रथम स्थान पर है। प्रश्न संख्या 47, फिक्की महिला संगठन एफ एल ओ, फिक्की का एक पार्ट है एफ एल ओ, महिला संगठन का है ना, फीमेल्स का, इसके 40वें अध्यक्ष के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? तो यह पद जो है सुधा शिवकुमार को प्रदान किया गया है। एफ एल ओ के 40वें अध्यक्ष के रूप में सुधा शिवकुमार ने पद ग्रहण किया है। साथियों फिक्की की अगर बात करें तो फिक्की की स्थापना 1927 में की गई थी। फिक्की की स्थापना जो है इसे एस्टैब्लिश किया, एस्टैब्लिश किया गया था, स्थापित 1927 में। इसका पूरा नाम है Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry. यह साथियों जी डी बिरला और पुरुषोत्तम दास टंडन के द्वारा इसे स्थापित किया गया था। G D Birla, G D Birla और पुरुषोत्तम दास, पुरुषोत्तम दास टंडन के द्वारा जो है इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? फिक्की की। फिक्की की स्थापना की गई थी इन्हीं के द्वारा, और यह गांधी जी के कहने पर इन्होंने इसकी स्थापना की थी। गांधी जी के परामर्श से यह क्या किया गया था, फिक्की की स्थापना की गई थी। इसके अलावा अगर एफ एल ओ की बात करें, एफ एल ओ की बात करें तो इसे उन्नीस सौ, उन्नीस सौ साथियों, उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरासी में इसे स्थापित किया गया था। साथियों, लिखने में बार बार एरर होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, फाइनली उसे हम सुधार लेंगे, यह बड़ी बात है, कोई दिक्कत नहीं। उन्नीस सौ तिरासी में इसे स्थापित किया गया था। चूँकि पेन क्या करता है ना, मेरा रुक जाता है, इसलिए आपको लगता हो कि भाई गलत हो रहा है, पेन रुक जाता है, काम सही से नहीं करता है। तो यही 1983 में इसे स्थापित किया गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 48, 2023 से 2025 के दो साल के कार्यकाल के लिए टीआईई राजस्थान की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी है? तो इस पद पर जो है सीनू झावर को अपॉइंट किया गया है। ऑप्शन नंबर ए हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस टीआईई की बात करें तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है साथियों इंडस एंटरप्रेन्योरशिप, इंडस एंटरप्रेन्योरशिप, आप इसको समझ रहे हैं, ठीक है ना, क्योंकि लिखने में टाइम लगता है। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 49, निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने हाल ही में राज्य में तीन नए मेडिकल कॉलेज स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है? तो यह प्रस्ताव दिया गया है राजस्थान सरकार के द्वारा। उस समय कौन थे? अशोक गहलोत, अशोक अशोक गहलोत, इन्हीं के द्वारा, अशोक गहलोत के द्वारा राजस्थान में तीन नए मेडिकल कॉलेज स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई थी। वह यहाँ के क्या थे? सीएम थे, पूर्व सीएम थे, और इन्हीं के कार्यकाल में राजस्थान सरकार के द्वारा, यानी कि इन्हीं के द्वारा इस राजस्थान में तीन नए मेडिकल कॉलेज को स्थापित करने के प्रस्ताव को मंजूरी प्रदान की गई है। अगला अगर बात करें राजस्थान का वर्तमान में सीएम कौन है, तो राजस्थान के वर्तमान सीएम जो है वह भजन लाल शर्मा बने हैं। भजन लाल शर्मा, भजन लाल शर्मा यह जो है राजस्थान के वर्तमान में चीफ मिनिस्टर हैं। उत्तर प्रदेश सभी जानते हैं, योगी आदित्यनाथ, बताने का कोई ज़रूरत नहीं है, इतने फेमस है। गुजरात की अगर बात करें तो यह हो जाएंगे भूपेंद्र भाई पटेल, भूपेंद्र भाई पटेल जो कि गुजरात के सीएम हैं। और महाराष्ट्र की बताने की कोई बात नहीं है, नाम ही है एक नाथ, एक ही नाथ है, एकनाथ शिंदे। चूँकि यह इस तरीके का नाम जो है याद करना आसान हो जाता है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 50। 50 नंबर प्रश्न में कह रहा है कि हाल ही में किसने राष्ट्रीय रसद पोर्टल समुद्री सागर सेतु का ऐप संस्करण लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया गया है सर्बानंद सोनोवाल के द्वारा, जो कि क्या है, जल रानी या जहाज रानी या जो भी कहिए या जलमार्ग मंत्री कहिए, इस पद पर हैं। जलमार्ग मंत्री भी कह सकते हैं, है ना, केंद्र सरकार के यह मंत्री हैं। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 51, पादपों को समूह से विभाजित क्रिया किया जाता है। पादपों को समूह से विभाजित करता किया जाता है, निम्न विकल्पों में से कौन उनमें से एक नहीं है? देखिए, आवृतबीजी पौधे के अंतर्गत है, नग्नबीजी थैलोफाइटा, ऑर्थोपोडा इस जगत के अंतर्गत नहीं आता है। सिंपल सा प्रश्न है, ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो गया। प्रश्न संख्या 52, परम सिद्धि संदर्भित करता है। परम सिद्धि क्या है? परम से आपको कंप्यूटर का याद आया होगा, तो क्या है, एक परमाणु रिएक्टर नहीं है, कंप्यूटर है, artificial intelligence computer. Option number B हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। इसे साथियों नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत इसको तैयार किया गया था। पूरा से लिख ही देते हैं, national super computing, super computing इस मिशन के तहत इसे तैयार किया गया था। इस मिशन के तहत इस परम सिद्धि को यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर को तैयार किया गया था। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या तिरपन, निम्नलिखित में से कौन सा अचार के लिए एक अच्छा परिरक्षक नहीं है? बहुत अच्छा, आप अचार बनते हुए घर में देखते होंगे तो नमक डाला जाता है ताकि उसमें कीड़ा नहीं लगे, तो यह तो सही है। सोडियम मेटाबाइसल्फाइड, इसको भी मिक्स किया जाता है, इसलिए चूँकि जब क्या किया जाता है, सोडियम तो नमक का ही प्रकार है लेकिन एक केमिकल है, तो इससे क्या किया जाता है कि कॉमर्शियल इंडस्ट्री में, यानी कि आप देखते होंगे दुकानों में बंद डिब्बों में अचार बेचा जाता है, तो उसमें यह ज़्यादा दिन तक सर्वाइव कर पाए, क्योंकि धूप भी नहीं लगता है। आप सोच के देखिए, जब वह दुकान में घर में रहता है तो मम्मी दादी लोग क्या करती हैं कि धूप लगा देती हैं ताकि वह और अधिक दिन तक चलता है, लेकिन वहाँ तो धूप नहीं लगता है, तो उसके लिए सोडियम मेटाबाई, देखिए क्या लिखा हुआ है, सोडियम मेटाबाइसल्फाइड और सोडियम बेंजोएट को मिक्स किया जाता है ताकि क्या हो, उसको अधिक दिन तक सर्वाइव करना है। क्योंकि कॉमर्शियल क्षेत्र में ज़रूरी नहीं एक्सपायरी अगर डेढ़ महीना दो महीना मान लीजिए तीन महीना का है तो तीन महीना तक उसको सही रखना है, तो इसके लिए उसमें इसे मिक्स किया जाता है। और काली मिर्च का इससे संबंध नहीं है, मिर्च रहना अलग चीज़ है, काली मिर्च के कारण जो है इसे परिरक्षित नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या चौवन, अल्ट प्लस टैब डैश का एक शॉर्टकट है। यह जो है खुले प्रोग्राम के बीच जो है इसे स्विच करने के लिए, यानी कि इधर से उधर स्विच करना का मतलब क्या होता है, चेंज करना, है ना। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। साथियों अगर आपको सॉल्यूशन सही लग रहा है आपको यहाँ पे डिस्कशन बेहतर लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक आपकी तरफ से तो बनता है, क्योंकि इसके लिए इस कंटेंट पर तैयारी करने के लिए मुझे बहुत सा मेहनत लगा था और इस मेहनत का जो कॉम्प्लीमेंट है, जो इनाम है, वो आपके तरफ से एक लाइक के रूप में मिल सकता है, जो कि अब आपके हाथ में है। प्रश्न संख्या 55, एस्ट्रोजन का मूल कार्य क्या है? एस्ट्रोजन की अगर बात करें तो देखिए, यह तो सबसे पहले बात महिला में, महिला हार्मोन है, ठीक है, महिला में पाई जाती है और मूड को संतुलित करने, नियमित मासिक धर्म के से इसका संबंध नहीं है, पुरुष प्रजनन ऊतक नहीं है, गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए इस एस्ट्रोजन का यह मूल कार्य है। वैसे साथियों, हम इस बात से नकार नहीं सकते हैं कि यह मासिक धर्म में भी यह निभाता है, लेकिन मूल कार्य की अगर बात करें तो गर्भावस्था को बनाए रखने के लिए, गर्भ धारण करने के बाद गर्भ गर्भावस्था बनी रहे, ठीक है ना, इसमें जो है मिसकरेज ना हो, इसके लिए भी एस्ट्रोजन हार्मोन जो है वह अधिक भूमिका निभाता है। मिसकैरेज की स्थिति उत्पन्न न हो, इसमें एस्ट्रोजन हार्मोन का बहुत बड़ा योगदान होता है। प्रश्न संख्या 56, ऑटोमेटेड टेलर मशीन जिसे एटीएम कहते हैं, इसका नामक इस नामक कैश मशीन के विकास का श्रेय भारत में जन्मे किस स्कॉटिक आविष्कारक को दिया जाता है? तो इसके लिए जोनाल सेफर्ड बैरन, जो कि भारत में जन्मे स्कॉटिक आविष्कारक है, और उन्हें एटीएम के मशीन के विकास के लिए क्या किया जाता है, क्रेडिट दिया जाता है, श्रेय दिया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या 57, ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस किस पौधे का वानस्पतिक नाम है? किस पौधे का वानस्पतिक नाम है ब्रेसिका कंपेस्ट्रिस? तो यह सरसों का जो है वह वानस्पतिक नाम है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। जब आप सरसों का बीज खरीदे खरीदिएगा जहाँ से यह बिकता है बीजों की दुकान पे, तो उसके बैग पे, बोरे पर लिखा रहता है। प्रश्न संख्या 58, निम्नलिखित में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? ऑपरेटिंग सिस्टम, अब देखिए एंड्रॉयड, मिंट और उबुंटू जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि टैली का संबंध क्या है, अकाउंट के क्षेत्र से, अकाउंटिंग इसके माध्यम से होता है। तो यह साथियों क्या है, यह अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर है। अकाउंटिंग जो है यह सॉफ्टवेयर है, जबकि यह सब क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। प्रश्न संख्या 59, हाइग्रोमीटर से क्या मापा जाता है? तो इसके द्वारा जो है ह्यूमिडिटी मापा जाता है, यानी कि आर्द्रता मापा जाता है। ऑप्शन नंबर बी साथियों करेक्ट आंसर बनेगा।
प्रश्न संख्या साठ, लेड का रासायनिक प्रतीक क्या है? लेड का रासायनिक प्रतीक पीबी है। लेड को क्या कहते हैं? सीसा कहते हैं और इसे पीबी के नाम से जाना जाता है। पीबी से इसका सांकेतिक है, इसे डिनोट किया जाता है। प्रश्न संख्या 61, वह सिस्टम जो आईपी पते एड्रेस को आसानी से यानी कि आईपी एड्रेस को आसानी से याद रखे जा सकने वाले प्रारूप में परिवर्तित करता है उसे क्या कहते हैं? उसे डोमेन नेम सिस्टम कहते हैं। Domain name system, option number A हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या 62, डीआरडीओ के द्वारा निर्मित इनमें से कौन सी मिसाइल हवा से हवा में वार करने में, मार करने में सक्षम है? तो यह हो जाएगा आपका अस्त्र, ऑप्शन नंबर डी। इसकी मारक क्षमता जो है वह 80 से लेके 110 किलोमीटर तक है। डीआरडीओ की स्थापना की बात करें तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तिरसठ, एक किलोबाइट कितने बाइट के बराबर होता है? तो यह 1024 बाइट के बराबर होता है एक किलोबाइट, ठीक है। और साथियों एक हज़ार चौबीस एम बी क्या बनेगा? जी बी बनेगा। इसी तरीके से साथियों आगे बढ़ते जाएगा। प्रश्न संख्या 64, निम्नलिखित में से कौन एक अजैविक घटक नहीं है? देखिए पौधा क्या है? बढ़ता है, है ना, चूंकि यह क्या होता है? सजीव होता है, तो यह क्या है? जैविक घटक है। यह जो है जैविक घटक है। जबकि निर्जीव जो क्या होता है? अजैविक घटक होता है। चूंकि यह निर्जीव होता है तो जल, सूर्य और मृदा यह सब क्या है? अजैविक घटक है। आपसे पूछा गया है कि अजैविक घटक नहीं है, तो हरा पौधा जैविक घटक है क्योंकि यह सजीव है, तो ऑप्शन नंबर डी हमारे यहाँ से करेक्ट आंसर हो जाएगा। प्रश्न संख्या पैंसठ, सौर प्रजामंडल यानी कि सोलर कोरोना, इसका परीक्षण और अध्ययन करने हेतु भारत के वैज्ञानिक मिशन को क्या कहा गया है? इसको कौन सा नाम दिया गया है? तो इसे आदित्य एल वन नाम से जाना गया है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसे 2 सितंबर 2023 को लॉन्च किया गया था। इस आदित्य एल वन प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट डायरेक्टर जो है, प्रोजेक्ट डायरेक्टर की अगर बात करें, प्रोजेक्ट डायरेक्टर वह निगार साजी है। निगार साजी आदित्य एल वन के प्रोजेक्ट डायरेक्टर जो है वह निगार साजी है। यह प्रश्न आपसे एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा, याद रखेंगे, क्योंकि यह बहुत बड़ा अचीवमेंट है इंडिया के दृष्टिकोण से पूरे वर्ल्ड लेवल में। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 66, प्लास्टिक में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? तो प्लास्टिक में उपयोग किया जाता है एथिलीन का। ऑप्शन नंबर बी हमारा यहाँ से करेक्ट होगा, एथिलीन। इसका रासायनिक सूत्र जो है वह C two H four N और एच टू होता है, इस एथिलीन का रासायनिक सूत्र। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सिक्सटी सेवन, बिग बैंग सिद्धांत का प्रमाण किसने दिया था? यह प्रमाण जो है वह जॉर्ज लेमेत्रे को द्वारा दिया गया था, big bang theory. George Lemaitre यह क्या थे? एक रोमन पादरी, रोमन पादरी सह क्या थे? वैज्ञानिक भी थे। इन्हीं के द्वारा यह बिग बैंग थ्योरी को, बिग बैंग सिद्धांत को क्या किया गया था? प्रतिपादित किया गया था या अथवा दिया गया था कंसेप्ट। प्रश्न संख्या अड़सठ, भारत का कौन सा राज्य सोने का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? आप सभी जानते हैं कर्नाटक, कोलार गोल्ड फील्ड्स। तो अड़सठ का हमारा ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अगर बात करें साथियों, चूंकि यहाँ पे बिहार नहीं है, बिहार के जमुई में, बिहार के जमुई में है ना, सबसे बड़ा, सबसे बड़ा सोना का खान पाया गया है, सोना का खान मिला है। और यह जो है वह भूगर्भ विभाग के द्वारा इसे क्या किया गया है, सूचित किया गया है और यह बिहार के जमुई में मिला है। फिलहाल यहाँ पे ऑप्शन क्या है, कर्नाटक में, जो क्या है कर्नाटक के द्वारा भारत के लिए सबसे ज़्यादा सोने का प्रोडक्शन किया जाता है। तो सही है ऑप्शन नंबर ए। प्रश्न संख्या उनहत्तर, निम्नलिखित में से कौन सा तंत्रिका तंतुओं से बना होता है? कौन सा तंत्रिका जो है वह तंतुओं से बना होता है जो प्रतिवर्ती क्रियाओं के बीच मध्यस्थता करता है और आवेगों को मस्तिष्क तक, मस्तिष्क से विभिन्न भागों तक पहुंचाता है। तो यह जो कार्य जो होता है यह मेरुरज्जु का होता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। क्योंकि एक्चुअली अगर फिगर रहता तो उसमें थोड़ा सा समझाने में बनता है, है ना, ऐसे हवाई बातें करने में ज़्यादा समझ में नहीं आती है। बरगद के पेड़ का वानस्पतिक नाम क्या है? इसका, इसका वानस्पतिक नाम जो है वह फाइकस बेंगलेसिस है। ऑप्शन नंबर ए, बरगद का नाम आप याद रखेंगे, वानस्पतिक नाम फाइकस बेंगलेसिस। प्रश्न संख्या 71, सिंधु घाटी को सोना घाटी से जोड़ने वाली शाही सड़क का निर्माण किसने करवाया था? तो यह शेरशाह सूरी के द्वारा कराया गया था और इसी शाही सड़क को ग्रांड ट्रंक रोड के नाम से जानते हैं। Grand, grand trunk, grand trunk road के नाम से जाना जाता है। शेरशाह सूरी के द्वारा सूर वंश की स्थापना की गई थी। सूर वंश की स्थापना की गई थी। इच-, इनके बचपन का नाम जो है वह फरीद खान था। इनके द्वारा जो है बाघ को मार डालने पर, यानी कि शेर को कहिए, शेर को मार डालने के कारण इनका नाम शेर खां पड़ा था। इसके अलावा अगर बात करें तो सासाराम में, सासाराम में शेरशाह सूरी का मकबरा स्थित है। कई सारे प्रश्न शेरशाह सूरी से संबंधित बनेंगे, तो इतना डील करेंगे तो बहुत सारा समय निकल जाएगा। प्रश्न संख्या 72, कितने बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो कुल 32 बच्चों को, 32 बच्चों को प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2021 में प्रदान किए गए। प्रश्न संख्या 73, निम्नलिखित में से किस ब्रिटिश नीति ने लोगों को जालियांवाला बाग अमृतसर में एकत्र होने के लिए विवश किया था? देखिए, रॉलेट एक्ट जो है वह लाया गया था और इसे क्या कहा गया था? बिना अपील, बिना दलील और बिना वकील का कानून, काला कानून कहा गया था। ऐसा इसलिए चूँकि बिना ही, बिना अरेस्ट वारंटिंग के शक के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था और इसी गिरफ्तारी पर रॉलेट एक्ट जो है पारित हुआ और इसी एक्ट के कारण वहाँ के स्थानीय कांग्रेस के जो स्थानीय नेता हुआ करते थे डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू, इसकी साथियों गिरफ्तारी कर ली गई थी। और इस, इस एक्ट, इस काला कानून का विरोध करने के लिए 13 अप्रैल 1919 को जालियांवाला बाग में लोग इकट्ठे हुए थे। 13 अप्रैल 1919 को, 13 अप्रैल 1919 को इकट्ठे हुए थे और इसी भीड़ पर जनरल ओ'डायर के कहने पर अंधाधुंध फायरिंग करवा दी गई थी, जिसमें बहुत सारे लोग, हजारों हजारों लोग मारे गए थे, यूँ लाखों लोग कह सकते हैं, बहुत सारे, चूँकि इसका कोई रिकॉर्ड नहीं दिया गया था गवर्नमेंट के द्वारा, कम आंका गया था, चूँकि वहाँ पे जो मौजूद जो बचे थे उनके द्वारा बताया गया था, चूँकि लाखों में वहाँ पे भीड़ थी और लगभग लगभग लोग वहाँ पे मारे गए थे। रॉलेट एक्ट जो है वह 21 मार्च 1919 को लागू हुआ था, पारित हुआ था और इसी एक्ट के तहत साथियों क्या किया गया था, सत्यपाल और सैफुद्दीन की किचली, सैफुद्दीन किचलू की गिरफ्तारी की गई थी और इसी का विरोध करने के लिए 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में लोग इकट्ठित हुए, इस पर गोली चलवा दी गई और यह साथियों इतिहास के पन्नों में दर्ज हो गया। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 74, सामान्यतः संयुक्त राष्ट्र प्रतिवर्ष किस माह में अपनी पूर्ण महासभा का आह्वान करता है? तो यह किया जाता है यूनाइटेड नेशन के द्वारा सितंबर को। ऑप्शन नंबर डी यहाँ से हमारा साथियों करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगर हम बात करें इनकी, यानी कि यूनाइटेड नेशन की, तो यूनाइटेड नेशन का जो है वह हेडक्वार्टर, हेडक्वार्टर वह आपका न्यूयॉर्क में पड़ेगा, न्यूयॉर्क में, जो कि कहाँ है, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका में है। और इसके महासचिव एंटोनियो गुटरेस है, महा, इसके महासचिव एंटोनियो, एंटोनियो गुटेरस है। एंटोनियो गुटेरस जो है इसके महासचिव है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, प्रश्न संख्या 75। निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक कभी भी लोकसभा में सदन का नेता नहीं रहा? देखिए मनमोहन सिंह की अगर बात करें तो वह कभी भी सदन का नेता लोकसभा में नहीं रहे, वह प्रधानमंत्री के पद पर थे और उससे पहले जो थे वह वित्त मंत्री भी रहे हैं, अर्थशास्त्री भी रहे हैं, ठीक है, और भारत के यह तेरहवें प्रधानमंत्री थे। ऑप्शन नंबर हमारा डी यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या seventy six, seventy six number प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में सड़क घनत्व सर्वाधिक है, सबसे ज़्यादा सड़क घनत्व है, तो वह केरल हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या 77, किस शहर में गांधी जी को चंपारण की समस्याओं के बारे में सूचित किया गया था और वहां आने के लिए अवगत किया गया था, आमंत्रित किया गया था? तो यह लखनऊ अधिवेशन जो था 1916, इसी में महात्मा गांधी जो है वह चंपारण सत्याग्रह से उन्हें अवगत कराया गया था और वहाँ के किसान थे राजकुमार शुक्ल। राजकुमार शुक्ल ने वैसे कई बार उन्हें उनसे चंपारण में किसानों की दुर्दशा पर के बारे में बताया था और वहाँ आने के लिए इस समस्या को सॉल्व करने के लिए उनसे कई बार रिक्वेस्ट किया था और बाद में गांधी जी वहाँ पे गए थे और चंपारण सत्याग्रह किए थे और यह चंपारण सत्याग्रह उनका पहला सत्याग्रह था और वह वहाँ पे सफल हुआ था। और इसी चंपारण सत्याग्रह से सफल होने के बाद रविंद्रनाथ टैगोर के द्वारा महात्मा गांधी को महात्मा की उपाधि प्रदान की गई थी। बढ़ते हैं साथियों अगले प्रश्न की तरफ। वी यू तो बहुत सारे फैक्ट है, बहुत सारे फैक्ट है, बताने में तो सर पूरा पाँच घंटा या दस घंटा लगेगा, पता नहीं। प्रश्न संख्या आपका सेवेंटी सेवन, प्रश्न संख्या आपका हो गया seventy eight. Seventy eight number प्रश्न में करना है कि निम्नलिखित में से इनमें से कौन सी नदी दादरा और नगर हवेली में बहती है? तो यह हो जाएगा आपका दमन, ऑप्शन नंबर सी। प्रश्न संख्या सेवेंटी नाइन, इनमें से इनमें से किस रेलवे स्टेशन को यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल किया गया है? तो यह Chhatrapati Shivaji Maharaj terminal, option number D. इसे विक्टोरिया टर्मिनल के नाम से भी जाना जाता है। प्रश्न संख्या एट्टी, अस्सी नंबर प्रश्न कह रहा है कि 2011 की जनगणना के अनुसार इनमें से कौन सा भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है? सिंपल सा प्रश्न साथियों, Uttar Pradesh, option number C। इसमें बहुत सारा लोचा नहीं है। बढ़ते हैं सीधे आगे प्रश्न की तरफ। प्रश्न संख्या 81, भारत में पहली संपूर्ण जनगणना कब की गई थी? यह भी साथियों इजी प्रश्न है। 1881 में पहली बार क्या किया गया था? कंप्लीट जो है वह जनसंख्या किया गया था, संपूर्ण जनगणना। ऑप्शन नंबर सी हमारा यहाँ से करेक्ट आंसर बनेगा। प्रश्न संख्या 82, 2019 में आयोजित शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की राज्य परिषदों के प्रमुखों की बैठक का आयोजन इनमें से किस शहर में किया गया था? आप सभी जानते हैं 82 का ऑप्शन नंबर बी हमारा करेक्ट आंसर बनेगा। इसका मुख्यालय जो है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन का मुख्यालय आपका कहाँ पड़ता है? बीजिंग में पड़ता है, चीन के बीजिंग में पड़ता है। और इसकी स्थापना जो है वह 15 जून 2001 को की गई थी, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना। प्रश्न संख्या 83, भारत ने साइरस रिएक्टर की स्थापना किस स्थान पर की? इसकी स्थापना भारत के द्वारा मुंबई के ट्रॉम्बे में किया गया, ऑप्शन नंबर बी। प्रश्न संख्या 84, इनमें से किसने लाल कुर्ती आंदोलन रेड शर्ट चलाया था? तो यह चलाया गया था मौलाना नहीं सॉरी खान अब्दुल गफ्फार खां के द्वारा। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। इन यह इन्होंने जो लाल कुर्ती आंदोलन चलाया उसे खुदाई खिदमतगारी के नाम से भी जाना गया। खुदाई खिदमतगार, खिदमतगार के नाम से जाना गया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या 85, साल्तोमोरो कांगेरी चोटी। देखिए नाम थोड़ा सा अजीब है लेकिन इजी है। साल्तोरो कांगड़ी चोटी इनमें से किस सीमा पर स्थित है? तो यह आपको भारत पाकिस्तान सीमा पर देखने को मिलते हैं। यहीं पर यह एक ऊंची चोटी है जिसकी ऊंचाई सतहत्तर सौ बयालीस मीटर है, double seven four two metre इसकी ऊंचाई है और यह भारत पाकिस्तान के सीमा पर स्थित है। साथियों आपको एनालिसिस कैसा लगा ज़रूर कमेंट करेंगे। अगर पसंद है तो वीडियो को लाइक करेंगे, नहीं पसंद है तो आप कमेंट में आपको कहाँ से कमी लग रही है वह ज़रूर बताएं। बढ़ते हैं हम साथियों अगले वीडियो की तरफ जो कि आपको नेक्स्ट पार्ट में अपलोड किया जाएगा। तो आप सभी तब तक इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करके बेल नोटिफिकेशन ऑन करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लें ताकि कोई भी वीडियो अपलोड हो उसका मैसेज, उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आप सब तमाम दोस्तों को, तमाम फ्रेंड्स को गुड नाइट, शुभ रात्रि।